दिन सोमवार से। सोमवार का दिन किस ग्रह का होता है, इस दिन हमें कौन से नए काम शुरू नहीं करने चाहिए, किन चीजों से हमें परहेज करना चाहिए, किस दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए, ये जानते हैं हम पंडित जी से। और मुझे लगता है आज का विषय आप लोग के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि हम लोग हर दिन कुछ ना कुछ करते हैं, कुछ शुभ काम करते हैं, कुछ नया प्लान करते हैं। तो आपके लिए आज का जो ये एपिसोड है मुझे लगता है बहुत जानकारियां लेकर आएगा। पंडित जी आप बताएं, क्योंकि हर कोई दिन कहते हैं कुछ ना कुछ करते हैं और बहुत बार हम लोग मुहूर्त नहीं निकालते हैं, तो दिन के हिसाब से अगर सोमवार की बात करें तो क्या सावधानियां रखनी चाहिए?
देखिए, ये तो आप भी जानते हैं, सोमवार चंद्रमा का दिन है, भगवान शिव इसके अधिपति हैं। और एक बात और जान लीजिए कि चंद्रमा एक महीने में बारह राशियों को पार कर जाता है, माने सबसे तेज चलने वाला अगर कोई ग्रह है नौ ग्रहों में तो वो चंद्रमा है। चौवन घंटे में एक राशि बदल देता है। ऐसे में इसके परिणाम भी बहुत तेज होते हैं। सोमवार के दिन चीनी नहीं खानी चाहिए। सोमवार को नई नौकरी या कारोबार की भी शुरुआत अगर नक्षत्र अच्छे ना हों तो नहीं करनी चाहिए। अगर नक्षत्र अच्छे हों, योग अच्छे हों तो कर सकते हैं, स्थिर लग्न में कर सकते हैं, क्योंकि सोमवार के दिन किया हुआ काम काफी चलायमान होता है और जल्दी उसमें अस्थिरता आने की संभावना रहती है। सोमवार के दिन उत्तर पूर्व या आग्नेय कोण में यात्रा नहीं करनी चाहिए, खास करके पूरब दिशा का दिक्शूल तो माना ही जाता है। सोमवार को पूरब दिशा में दिशाशूल होता है। सोमवार को अपनी मां का आशीर्वाद लेना चाहिए और किसी तरह से मां के मन के विपरीत कोई आचरण नहीं करना चाहिए। सोमवार को राहु काल साढ़े सात बजे से नौ बजे तक रहता है। इस समय यात्रा करना या किसी काम की शुरुआत करना, ये दोनों चीज़ों से अपने आप को दूर रखना चाहिए। सोमवार के दिन बैगन, कटहल, सरसों का तेल, साग, काले तिल, उड़द, तेज मसालेदार सब्जियों का सेवन नहीं करना चाहिए। सोमवार को सोमवार को काले नीले, जामुनी या कत्थई रंग के कपड़े नहीं पहनना चाहिए। सोमवार को जो कुंवारी लड़कियां हैं उन सभी को चाहिए कि आप भले पढ़ लिख करके चाहे जितना ऊंचे पद पर चली जाएं, लेकिन अगर आप सोमवार का व्रत करेंगी और आप भगवान शिव का पूजन सोमवार को करेंगी तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं आपका पूरा जीवन आदर्शों से भरा रहेगा, खुशियों से भरा रहेगा और आप एक बहुत भाग्यशील, आगे चल करके एक बहुत भाग्यशील जीवन जीना शुरू करेंगी। आपके जीवन में कोई ऐसी स्थिति नहीं आएगी जब आपको दुर्भाग्यशाली शब्द सुनने को मिलेगा। और जो पुरुष सोमवार के दिन भगवान शिव की आराधना करते हैं, शिवालय जाते हैं, शिवालय में साफ सफाई का काम करते हैं, शिवालय में जा कर के शिवलिंग का अभिषेक करते हैं, शिवालय में जा कर के शिव स्तोत्र का पाठ करते हैं, शिवालय में बैठकर ओम नमः शिवाय का जप करते हैं, शिवालय में जाकर के रुद्राभिषेक करते हैं या अपने घर में पारद शिवलिंग की पूजा करते हैं, मानसिक पूजा भगवान शिव की सोमवार को करते हैं, तो ऐसे लोगों का जीवन अपने आप दुख और दरिद्रता से बाहर निकल जाता है। जानते हैं, मंत्र महामणि विषय ब्याल के मेटत कठिन कुअंक भाल के। आपके भाग्य की चाहे जितनी दुर्भाग्य की लकीरें हों, भगवान शिव में वो सामर्थ्य है कि आपके सारे दुर्भाग्य को मिटा सकते हैं। सिर्फ आप भगवान शिव की शरणागति ले लीजिए और भगवान शिव की शरणागति लेने के लिए सोमवार से उत्तम कोई दिन नहीं। यदि सोमवार को आप रोज पूजा नहीं कर सकते हैं, वैसे तो 365 दिन 21,600 श्वासें जो 24 घंटे में चलती हैं, हर श्वास पर आदमी को ईश्वर का स्मरण करना चाहिए। लेकिन अगर भौतिकता के जाल में फंस करके, माया मोह में फंस करके आप रोज समय नहीं निकाल पाते हैं, तो कम से कम सोमवार के दिन समय निकाल करके और भगवान शिव की आराधना अगर आप शुरू कर दें तो आपके घर से बीमारियां, कर्ज, आकस्मिक दुर्घटनाएं, इन तीन चीज़ों से तो गारंटी के साथ बचाव हो जाएगा। और जो लड़कियां विवाह के योग्य हैं, अगर वो 16 सोमवार का व्रत कर लें और व्रत भी पूरी कड़ाई के साथ करें और शिवालय में जाकर के पूजन अर्चन कर लें, तो माँ पार्वती आपके झोली को भर देंगी और आपकी जो मनोकामना होगी वो मनोकामना पूरी कर देंगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। जय माँ विंध्यवासिनी।